अक्षम बच्चे किसी से कम नहीं होती, कुछ ऐसा ही जिलास्तरिय खेलों में अक्षम बच्चों ने करके दिखाया है। खेलों में बचट कर हिसा लिया इस अब सब पर जिला खेल अधिकारी सुदेश धिमान ने दिव्यांग बच्चों को अवल रहने पर पुर्सक्रित किया अतलैटिक कोच पूर्ण चंत कटोच ने बताया कि दिव्यांग बच्चों के लिए खेल कुद प्रतियोगिता करवाई जा रही है और खेल कुद प्रतियोगिता में दिव्यांग काफी उसा दिखा रहे हैं उन्होंने कहा कि सौधी व्यांग बच्चों ने आवेदन किया है और बढ़िया से खेल कूद प्रतियोगिताओं को संपन करवाने के लिए खेल विभाग काम कर रहा है उन्होंने बताया कि जिलास्तर पर अबल रहे बच्चे आब धरमशाला में होने वाली रज्जिस दरिया टूर्नामेंट में भाग लेंगे जो दिकलांग बच्चों की और सटसम बच्चे होते हैं इनके लिए हम भिन भिन प्रतियोगिताओं करवाते हैं इसी वज़ा से इन बच्चों को काफी प्रोसान देने के लिए हमें चाहते हैं कि बच्चों को भी अच्छा मिले और इसमें हम डिस्टे के लावल की यह बिन-बिन बलॉकों से बच्चे आये हुए हुए जैसे पैचान के बच्ची आये हुएं, उदर अपने सुजानपुर से बच्ची आये हुएं, इन लग-लग अपने अपने एंज्योएम की तरफ से भी आये हैं, कुछ बच्चे घर से आये हैं, यहां सौ के लग बच्ची यहां प्रतियुगता में भाग ले रहे हैं, और पेर यूगता में बोच्ची और स्टीपिंग 100 मिटर 400 में सभी मैंगा इनको भाग लाते हैं और पिछले साल भी हमारे बच्चों काफी रिस्पॉंस है इसका जहां पिछले साल हुआ था काफी बच्ची हमारे बढ़ चड़के भाग लेते हैं तुभी लाखे